नमस्य दोस्तों, आज मैं आप सब के लिए एग्लेस स्ट्रॉबेरी मफिन्स की रेसिपी लेकर आई हूँ स्ट्रॉबेरी इस टाइम पे सीजन में है और बच्चों को स्ट्रॉबेरी, चॉकलेट और केक्स बहुत पसंद आते हैं तो आज मेरी बेटी की डिमांड पे उसके फेवरिट स्ट्रॉबेरी मफिन्स मैं बना रही हूँ बनने में बहुत असान है, घर में अवेलेबल कुछी समान का इस्तमाल होगा और बहुत जादा टेस्टी यह बन करके रैडी होते हैं बच्चों को तो बहुत पसंद आते हैं तो चलिए इससे बनाना शुरू करते हैं यह स्ट्रॉबरी मॉफिन्स बनाने के लिए मैंने 1 फोर्थ कप रिफाइन ओयल लिया है आप कोई भी ऐसा ओयल लिजेगा जिसमें स्ट्रॉंग स्मेल ना हो साथी डाल देंगे 3-4 कप पिसी हुए चीनी आदा कप चीनी को नाप करके मिक्सी में पीस लिया है दोनों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे जब तक यह इस तरीके से क्रीमी ना हो जाए अब इसमें डाल रही हूँ आदा कप दूद तो दूद एकदम रूम टेंपरेचर पे है इसके साथ ही एक चुटी चमच विनेगर विनेगर की जगए लेमन जूस ले सकते हैं और आदी चुटी चमच में डाल रही हूँ स्ट्रॉबरी इमल्शन इमल्शन का मतलब है जिसमें कलर और एसेंस दोनों हो तो मेरे पास यह अवेलिबिल था मैं यह इस्तेमाल कर रही हूँ आप से फैसेंस डाल सकते हैं इन साब चीजो को अच्छे से मिला लेना है विनेगर की वज़े से दूद फट जाएगा तो इसको अच्छे से कंबाइन करें जब तक इस तरीके से ना हो जाए अब इसमें हमाई ड्राइ इंग्रेडेंट्स टाल देंगे तो एक कप मैं मैदा ले रही हूँ आप मैदा की जगेगी हूँ का आठा ले सकती है आदी चूटी चमच बेकिंग पाउडर चाथाई चूटी चमच बेकिंग सोडा यानि खाने वाला सोडा या फिर मीठा सोडा साथ ही मैं यहाँ पर दो टेबली स्पून मिल्क पाउडर डाल रही हूँ यह टोटली ऑप्शनल है इसको डालेंगे तो टेस्ट थोड़ा द्वेज चाता है बढ़ अगर नहीं है तो इसकिप कर सकते हैं अच्छी से मिक्स करके इन सब को छान लेंगे ड्राइ इंग्रिड करें और हमारा रेड़ी है एकदम स्मूद और एकदम दिख्याप देख सकते हैं इस तरह का रिभिन कंसिस्टेंसी का बैटर बन करके हमारा रैड़ी होगा है अब अगर आप स्ट्रॉबेरी केक बना जाते हैं तो इस पैटर को एजचिटी इसस इसमाल करें मैं मौफिन्स बना रहे हैं इसलिए मैं चौको चिप्स टाल रही हूं मैंने वाइट चौको चिप्स ली है और थोड़ी सी स्ट्रॉबेरी ली है चार से पांच इने हमने छोटा-छोटा काट लिया है अगर आप केक बनाएंगे तो स्ट्रॉबेरी और चौको चिप्स इसमें एड़ना करें अच्छे से इनको इसमें अच्छे से फोल्ड कर लेंगे और बस हमारा मॉफिन्स बनाने का बैटर बन करके रह लिए यह देखने में अभी से कितना टैम्टिंग लग रहा है मुझे तो ऐसे खाने का मन कर रहा है यहां मैंने ले लिया है मॉफिन मोल्ड तो यहां मैंने सिल लेकिन बैटर को बहुत उपर तक आपको नहीं बढ़ना है आदा या फिर 3-4 ही इसको फिल किजेगा क्योंकि जब यह बेक होते हैं तो अपनी क्वांटिटी में जस टबल हो जाते हैं तो बस ही हमने साथे जो मोल्च है रेडी कर लिए हैं चार से पांच वार इसको टैप कर बस रेडी हैं यह बेक होने के लिए उपर से हम थोड़ी से स्टॉबेजिस डाल रहे हैं जिसे दिखने में और भी अच्छे लगेंगे और थोड़ी सी माच चौको चिप्स डाल रही हूं आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं और वाइट चौको चिप्स लेगे डाक चौको पर इस्तमाल कर सकते हैं तो चलिए इनको बेक कर लेते हैं आवन में बेक करेंगे तो 170 डिग्री पे 18-20 मिनट आपको लग जाएगा तो यह वाला जो मोल्ड है वो मैं आवन में रखती हूं और यह वाली प्लेट हम रखेंगे गैस पे तो इसमें मैंने एक प्लेट पे तीन गरम होता है यह तो बहुत साथ दाने से आप रखें तीनों के बीच में थोड़ा थोड़ा गैप कर देंगे और इसे तक्रीबन 25-30 मिनट लग जाएगा एकदम लो फ्लेम पे इसे हमें बेक करना है तो लीजे फ्रेंड्स तक्रीबन 28 मिनट लगा था इसको बेक होने में से सेंटर में आप इसे चैक ना करें विकोस ऑक और स्टृबेरी आपको गीलया ऐए तूथ पीक इसलिए साइट से इस तरीके से आप इस से चैक करे है यह तो इसे से तरीके से वाइरा करें एक रूम टैंप्रेश्र पहर बिलकुल अब तूब करें उसके बाद इसे तो करें यह देखिए हमारे muffins अच्छे से बिलकुल ठंडे हो चुके हैं, देखने में देखिए अभी से ही कितने बड़िया यह लग रहे हैं, और यह देखिए, इतने सादे muffins सिर्फ एक कप मैदा में बनाकर हमने रेडी किये हैं, तो आठ यह बड़े साइस के muffins बने हैं, और वो द और कीक रेसिपीज आपने ट्राई करी, आपको पसंद आई, I am sure यह भी आपको बहुत पसंद आएगी, और बच्चों को तो यह बहुत पसंद आती है, तो इन्हें आप जरूर ट्राई करें, तो चलिए friends, आज के लिए बस इतना ही, आज की यह रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे कामेंट करके जरूर बताईएगा